आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम Mithilesh Kumar Singh है, in short M K Singh. Generally लोग मुझे एम के सिंह के नाम से ही जानते हैं। अभी मैं आई ई एस मेड ईजी, जो कि एक बहुत ही फेमस कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशंस की तैयारी करवाती है, जो यूपीएससी कंडक्ट करती है, उसमें मैं एज ए फैकल्टी काम कर रहा हूँ। इसके पहले मैंने इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन कंप्लीट किया था आज से काफ़ी पहले 1997 में। एज ए सुपरिटेंडिंग इंजीनियर मैंने सीपीडब्ल्यूडी से रिटायरमेंट ले लिया। In CPWD I worked for long years. From 1992 I joined as JE, junior engineer, and then on different post I worked like assistant executive engineer, executive engineer, और फिर प्रमोट होता हुआ मैं सुपरिटेंडिंग इंजीनियर तक पहुंचा था। उसके बाद मैंने सी, सीपीडब्ल्यूडी से वॉलेंट्री रिटायरमेंट ले लिया है। तो अगर मैं ये डिस्कस करना शुरू करूं कि क्यों मैंने ये नया चैनल शुरू किया है, तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, मैं एक बहुत ही छोटे से कस्बे से आया हूं। विलेज जैसा ही एरिया है, बख्तियारपुर जंक्शन। बख्तियारपुर में मेरे गांव का नाम है अब्बू मोहम्मदपुर। मैं वहां से बिलोंग करता हूं। बचपन मेरा वहीं से बीता है। श्री गणेश हाई स्कूल बख्तियारपुर से मैंने स्कूलिंग करी है और टेंथ तक मैं वहीं पढ़ा हूँ। और एक छोटे से कस्बे से भी अगर आप पढ़ के आते हैं, बिहार का एक छोटा सा एरिया है, और उसके बाद भी आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे मैंने यूपीएससी का एग्जामिनेशन जो होता है इंजीनियरिंग सर्विसेज, उसमें one of the top rank मैंने अचीव किया, और वो भी केवल अपनी स्टडी से अचीव किया। मैंने कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं करा था। ये बताने का पर्पस ये है ताकि स्टूडेंट को इससे फ़ायदा मिल सके। जो स्टूडेंट्स किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं उनको इन सारी बातों से कुछ फ़ायदा हो सके, यही मेरा पर्पस है और इसी के लिए मैंने ये चैनल शुरू किया है। तो क्या-क्या पर्पस है मेरा, कौन-कौन से टाइप के सब्जेक्ट्स के ऊपर मैं यहाँ पे बात करूँगा, यही सब बताने के लिए मैंने ये पहला वीडियो बनाया है। तो अगर मैं सबसे पहले शुरू करूँ, मैंने आपको बताया टेंथ मैंने बख्तियारपुर से किया था और उसके बाद धीरे-धीरे जो मुझे मिलता गया मेरे लाइफ में, मैं उसको पकड़ता चला गया, कह सकते हो। टेंथ के बाद आपकी पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इलेवन ट्वेल्व में, जिस समय आपका कैरियर कैसा रहने वाला है ये डिसाइड होता है। तो एलेवन ट्वेल्व में मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी थी, बहुत डेडिकेटेड पढ़ाई करी थी, और जिसके कारण सबसे पहले तो मुझे डिप्लोमा में ही सिलेक्शन हो गया और मुजफ्फरपुर पॉलिटेक्निक से मैंने डिप्लोमा करा है। तो मैंने पूरे तीनों साल, जो तीन साल का सिलेबस होता है डिप्लोमा का, पूरे बिहार में मैं टॉपर रहा हूँ। पूरे बिहार में, not only Muzaffarpur, Muzaffarpur का तो टॉपर था ही, मैं पूरे बिहार में सबसे हाईएस्ट मार्क्स मेरे आते थे। I was feeling proud at that time कि चलो कुछ तो अच्छा किया है मैंने। उसके बाद मैंने as a junior engineer C P W D में ज्वाइन कर लिया था। मैं एक एक करके आपको बताता जाता हूँ। तो ये जैसे मैंने इसमें टेबल बनाया हुआ है, पहले मैंने टेंथ करा, डिप्लोमा करा, फिर डिग्री भी करा। डिग्री करा ए एम आई से। ये ए एम आई जो होता है ना, वो institution of engineers A M I कराती है, और इसमें सेल्फ स्टडी से ही सब कुछ करना पड़ता है। कोई कॉलेज नहीं है, आपको कोई कॉलेज नहीं जाना पड़ता। ये सब कुछ मैंने सेल्फ स्टडी से करा है। घर पे बैठ के सारे सब्जेक्ट पढ़ाई करें, घर पे बैठ के, केवल एग्ज़ाम देने जाता था। और ये सारा कुछ आप समझ सकते हो कि कितना डिफ़िकल्ट हो अगर कोई आपको पढ़ाए ही नहीं। तो ये सारा कुछ मैंने घर पे बैठ के करा हुआ है। और उसके बाद मैंने यूपीएससी कंप्लीट करा और वो I got twenty seventh rank, और मेरे हिसाब से वो एक काफ़ी अच्छा रैंक है, क्योंकि आपको जो डिपार्टमेंट चाहिए वो आपको उस रैंक पे मिल सकता है। तो ये मैंने आपको बताया, ये राजकीय पॉलिटेक्निक मुजफ्फरपुर है जहाँ से मैंने डिप्लोमा करा था। इसके बाद ये सारा कुछ सेल्फ स्टडी, सेल्फ स्टडी का एक्चुअली एक फ़ायदा भी मिला, मिला मुझे, क्योंकि जब आप सेल्फ स्टडी करते हो तो आप खुद सब कुछ पे, सारी, सारे टॉपिक पे कंसंट्रेट करते हो, कंसंट्रेट कर, लेकिन ये बहुत डिफ़िकल्ट काम है। अगर कोई आपको पढ़ा देता है तो आपके लिए चीज़ें इजी हो जाती है। जैसे आज के, आज की डेट में आप एक कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे आपको पूरा सिलेबस पूरे डिटेल में पढ़ाया जाता है। लेकिन उस समय मैंने ये सारा कुछ खुद से करा था, तो खुद से एक एक सब्जेक्ट के एक एक टॉपिक को समझना, जो कि इतने डिफ़िकल्ट टॉपिक भी हैं जो कई बार आपको समझ नहीं आते, कई बार आपको मन करता है कि अरे यार कुछ इसमें दिख नहीं रहा, कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या करें। लेकिन मैं भिड़ा रहता था उन टॉपिक के पीछे पढ़ के, उसके कॉन्सेप्ट को समझ के, फिर उनके क्वेश्चंस करना। तो आप समझ सकते हो कि पूरे इंजीनियरिंग सर्विसेज के सिलेबस को खुद से घर पे बैठ के, जैसे मैं यहाँ इस कमरे में बैठा हूँ, ऐसे बैठ करके, कमरे में बैठ करके तैयारी करना, ये कितनी डिफ़िकल्ट बात होगी। तो मैं यही सब चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इसी के लिए मैंने ये YOUTUBE चैनल शुरू किया है, ताकि उन स्टूडेंट्स को कुछ फ़ायदा मिल सके जो अभी किसी न किसी लेवल पे किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। करीब डेढ़ साल में मैंने ये पूरा डिग्री का सिलेबस कंप्लीट कर लिया था, जो कि जनरली चार साल में होता है डिग्री। और उसके बाद मैंने यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया। हाँ, इस बीच में मैंने चूँकि डिप्लोमा करने के बाद मुझे सीपीडब्ल्यूडी में जॉब मिल गया था तो मैंने सीपीडब्ल्यूडी में ज्वाइन कर लिया था। मैंने आपको बताया मेरे कैरियर में ऐसे चलता रहा है, जो मुझे जहाँ जो चीज़ मिल गया मैं उसको पहले पकड़ लेता था कि चलो कम से कम इसको तो श्योर कर ले कि ये तो अब है मेरे पास, इससे फिर आगे बढ़ना होगा, फिर मैं और मेहनत करूँगा, फिर और आगे बढ़ूँगा। तो जब मैं जूनियर इंजीनियर के लिए सेलेक्ट हुआ था, मुझे मेरी पोस्ट पहली पोस्टिंग मिली थी मणिपुर। मैंने करीब सात से आठ साल मणिपुर में बिताया है और उस जॉब के साथ साथ मैंने यूपीएससी की तैयारी कंटिन्यू रखी और यूपीएससी कंप्लीट भी किया। देखो, ये मैंने आपको बताया कि ईएमआई में तो केवल बारह सब्जेक्ट थे, लेकिन फॉर आईईएस कम से कम तीस से चालीस किताबें कम से कम, इवन पचास साठ भी हो सकती हैं, जो मैंने कभी गिना नहीं है कि कितने पढ़ा था, क्योंकि एक एक टॉपिक के लिए कई कई बार आप दो दो तीन तीन किताबें भी पढ़ते हो, तो जाके उस सब्जेक्ट के ऊपर पूरा आपका कमांड आता है और फिर आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो। तो ये सारा कुछ खुद से करना, खुद से घर में बैठ के करना, ये आप समझ सकते हैं कितना मुश्किल रहा होगा मेरे लिए, बट मैंने हिम्मत नहीं हारी। और कई लड़के, कई बार स्टूडेंट्स के साथ होता है, जब आप एग्ज़ाम देते हैं फेल हो जाते हैं, तो उस समय क्या करना चाहिए, ये सारा कुछ मैं आपको इवन अपने एग्जाम्पल के साथ बताना चाहता हूँ। <coughs> देखो, स्ट्रगल हर एक के लाइफ में होता है। Struggle is a part of success. Success एकदम से मिल जाए आपको कोई ज़रूरी नहीं है। इवन इवन मैं आपको अगर मैं अपने फेलुअर्स दिखाऊं, कई सारे एग्जाम में मैं फेल हुआ। वैसे तो रेलवे का एक एग्ज़ाम मैंने दिया था जूनियर इंजीनियर के लिए, उसमें इंटरव्यू के लिए तो सिलेक्ट हो गया था, but finally I was not selected. Similarly Delhi subordinate selection board में 1992 में मैं सेलेक्ट हुआ था, यहाँ पे भी मैंने इंटरव्यू दिया था, लेकिन फाइनली सिलेक्शन नहीं हुआ। यूपीएससी के लिए आप देख सकते हो कि मैंने 94 से एग्ज़ाम देना शुरू किया था, 94 not selected, even written में भी नहीं हुआ, इंटरव्यू जाने की तो बात ही दूर है। 95 same result, not selected even for interview. 96 not selected even for interview. हर साल इतना मेहनत करने के बाद जब आपका सिलेक्शन नहीं होता है, कैसी आपकी हालत होती है, और वो भी तीन तीन बार फेल होना यूपीएससी में, मतलब फेलुअर्स के बाद भी आप कैसे अपने आप को बचा के रखते हो, कैसे अपनी हिम्मत फिर से जुटाते हो दोबारा उस एग्ज़ाम के लिए तैयारी करने के लिए, ताकि आपको सक्सेस मिले। और देखो फाइनली इन 1997 आप even after three continuous failures I got selected in 1997। और जब रिजल्ट निकला तो not only मैं रिटेन के लिए सेलेक्ट हुआ, रिटेन में सेलेक्ट हुआ, इंटरव्यू में गया, इंटरव्यू देने के बाद भी फाइनल सिलेक्शन भी हुआ। और उस साल मैंने इतने अच्छे ढंग से तैयारी करी थी कि सीधा मुझे ट्वेंटी सेवेंथ रैंक आ गया।
And you can understand, उसके बाद मैंने सी पी डब्ल्यू डी ही ज्वाइन करा as a A double E also, and then my career progress. Failure को डील करना आपके लाइफ में ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सक्सेस को तो हम सभी इंजॉय कर लेते हैं, लेकिन फेलुअर को कैसे डील करना है, कैसे हम फेलुअर से अपने आप को बचा सकते हैं। फेल होने का मतलब ये नहीं है कि हम हिम्मत हार जाएं, हम एकदम छोड़ दें, कोशिश करना छोड़ दें। चाहे कितना भी फेलुअर मिले, वो इसका मतलब यही है कि हम, हमने अभी तक उस लेवल की तैयारी नहीं करी है जो हमें चाहिए। जिस दिन हमारा लेवल यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा, उस दिन हम उसके लायक हो जाएंगे, तो हमारा होना ही होना है सिलेक्शन। तो इसलिए अपनी हिम्मत कभी नहीं हारनी है। तो ये सारी चीज़ें बहुत डिटेल में मैं डिस्कस करूँगा, और कैसे आपको तैयारी करनी है, कब आपको क्या, कैसे आपको रूटीन बनाना है, कैसे आपको अपना टाइम मैनेजमेंट करना है, ये सारा कुछ मैं डिटेल डिस्कस करूँगा एक एक चीज़ों के ऊपर, ताकि आपको इन पे मदद मिल सके, ताकि आप अपना कोई भी एग्ज़ाम आप दे रहे हैं तो वो आपको उसमें सक्सेस मिल सके। Okay, in 1999 I joined as A double E and then I worked on different post from junior engineer to assistant executive engineer, then executive engineer, then finally superintending engineer. जब 2016 में मेरी पोस्टिंग पटना में हुई थी फाइनली, तो 2017 में, 2017 एंड कह सकते हो, करीब दो साल मैंने पटना में काम किया और फिर मैंने वहाँ से वॉलेंट्री रिटायरमेंट ले लिया। और उसके बाद मैं मेड इजी में कंटिन्यूसली टीचिंग कर रहा हूँ। जब मैं यूपीएससी में इंटरव्यू देने गया था, उस समय भी यूपीएससी में मैंने जो अपना हॉबी बताया था वो मैंने योगा बताया था। वो, वो था राज योगा, क्रिया योगा, बेस्ट क्रिया योगा बेस्ड ऑन राज योगा। तो इस हॉबी के बारे में भी ए, कई बार जो स्टूडेंट्स राज योगा या क्रिया योगा को अपनी हॉबी बनाना चाहते हैं, उनके लिए भी मैं आपको कुछ अलग से वीडियो बना के दूंगा, जिसमें हम राज योगा या क्रिया योगा या योगा के बारे में डिस्कस करेंगे, आध्यात्मिक योगा के बारे में स्पेशली डिस्कस करेंगे कि आध्यात्मिक योगा क्या होता है। तो ये वैसे हर एक इंसान के मन में ये बातें आती हैं कभी न कभी कि भाई हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं, इस धरती पे क्यों आए, इतनी बड़ी धरती हम कहाँ से आ गए यहाँ, क्यों आए यहाँ। अगर, अगर ऐसा कहा जाता है कि हम भगवान का एक पार्ट हैं, भगवान का ही एक अंश है, तो क्यों हम अलग हुए उनसे? अलग आखिर हमने क्या गलती करी थी कि हम उनसे अलग हो गए? तो इन बातों का जवाब बड़ा मुश्किल है, अब ऐसे नहीं जाना जा सकता है। आध्यात्मिक बातें हैं जिनको अगर हम अध्यात्म के उस शिखर तक पहुंच सकें तभी हम इनका जवाब समझ सकते हैं।
तो लाइफ का क्या पर्पस है, क्या पर्पस होना चाहिए, हमें अपना लाइफ कैसे जीना चाहिए, जीवन जीने का क्या अंदाज होना चाहिए, ये भी मैं थोड़ा बहुत डिस्कस करना चाहता हूँ लोगों के साथ, जिसमें स्टूडेंट भी लाभान्वित हो सकें और बाकी लोग भी अगर उनसे, अगर हम योगा को अपने जीवन में इंक्लूड कर सकें और उससे हमें क्या फ़ायदा मिल सकता है, इसके बारे में भी मैं थोड़ी बहुत बातें डिस्कस करूँगा अपने इस YOUTUBE CHANNEL के माध्यम से। So whatever life we have we should enjoy it. खुश रहना चाहिए हमें। और कैसे हैप्पी रहें, देखो अधिकांश लोग क्या होता है, आप अगर दुनिया में देखो तो केवल पाँच परसेंट लोग ही, या ये भी मैंने ज़्यादा लिख दिया है कि पाँच परसेंट लोग ही खुश होंगे। तो रियली खुश है कि नहीं हम, ये बड़ा मुश्किल है। ये अगर मैं अपने आप को भी पूछूं कि क्या मैं खुश हूँ, तो ये आंसर करना भी बहुत मुश्किल है। क्योंकि हैप्पीनेस क्या है, तो हैप्पीनेस आपके जीवन में आपको क्या चाहिए, अगर वो आपको मिल रहा है, वो आपको मिलता जा रहा है, आपके जीवन की कमी जो है पूरी होती जा रही है, और अगर आपकी इच्छाएं बहुत ज़्यादा नहीं हैं तो आप जनरली खुश रहेंगे। और लेकिन अगर आपने बहुत कुछ अपने मन में पाल लिया है कि मुझे ये भी करना है, वो भी करना है, जीवन में कई सारे जो पीरियड होते हैं जिस समय आप संतुष्ट न रहो तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे आप कैरियर प्रोग्रेस कर रहे हो, अब उसमें कोई संतुष्ट हो जाए कि नहीं भाई चलो मैंने डिप्लोमा कर लिया, मैं संतुष्ट हो गया, फिर तो आपका कैरियर ही रुक जाएगा। <laughs> You cannot progress in your career. तो देखो जीवन के हर पार्ट में हर एक आदमी की अलग-अलग ज़रूरत होती है और वो उस समय आपको अलग तरह से बिहेव करना होता है। संतुष्टि का जो भाव है वो किस चीज़ के लिए आना चाहिए? हाँ, आपके पास जो चीज़ें हैं उसके लिए संतुष्टि का भाव होना चाहिए, लेकिन आपके जीवन में प्रोग्रेस करने के लिए कभी संतुष्टि का भाव नहीं होना चाहिए। आप कितना आगे जा सकते हो जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपने कैरियर को जितना ऊंचाई तक ले जा सकते हो ले जाओ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कभी संतुष्ट होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन भगवान ने आपको जो दिया है, उसके फलस्वरूप जो दिया है, उसमें आप संतुष्ट रहिए तो आप खुश रहेंगे। अगर आप हमेशा सोचते रहेंगे, देखो कंपेयर करने का कोई अंत नहीं है। अगर हम एक रिक्शे वाले से या एक छोटे गरीब आदमी से कंपेयर करें तो आपको लगा अरे मैं तो उससे पता नहीं सौ दो सौ गुना ज़्यादा अमीर हूँ। लेकिन अगर आप अम्बा अंबानी से तुलना करने चलोगे तो पता चलेगा मैं तो भाई उससे एक लाख या दो लाख या पता नहीं कितना लाख गुना गरीब हूँ। तो there is no limit of comparison. हर आदमी किसी न किसी से अमीर है, किसी न किसी से गरीब है। तो हम क्यों कंपेयर करते रहें? हम अपने पड़ोसी को क्यों देखें कि उसके पास क्या है नहीं है? हमें जितना है हमारे पास उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। हाँ, लेकिन अपने जीवन में हमें लाइफ में जो आगे बढ़ना है, हमें अपने कैरियर को जो आगे ले जाना है, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे पोस्ट पे जा सके, अच्छे से अच्छा कमा सके। कल मेरा सैलरी ज़्यादा होगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो इसमें संतुष्ट होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन उसके लिए दुखी होने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो दुखी होने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसीलिए वैसे हैप्पीनेस इंडेक्स इंडिया का कितना होगा एग्जैक्टली मैं नहीं जानता, आ, लेकिन मुझे लगता है कि 95% लोग तो दुखी ही रहते हैं। तो इसीलिए अगर मैं रियल जो कुछ रीजंस हो सकते हैं, जैसे अनहैप्पीनेस के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं, जैसे सबसे पहला रीजन तो हेल्थ प्रॉब्लम होता है। अगर आपको कहीं पे भी, अगर आपके पेट में दर्द है या अगर आपके सर में दर्द है, कुछ अच्छा नहीं लगेगा आपको। उंगली कट जाए हल्की सी, आपको कुछ अच्छा नहीं लगेगा, दिन भर उसी के बारे में आप सोचते रहोगे। तो इसलिए health problem is the biggest problem, जिससे बहुत ज़्यादा लोग दुखी हैं। Loss in business, share market, ये सब सेकेंडरी चीज़ें हैं। लेस सैलरी किसी की है उसके कारण लोग दुखी हैं। ज्वेलसी है दूसरे के पास ज़्यादा क्यों है। मिसअंडरस्टैंडिंग क्लोज रिलेटिव्स, हम अपने रिलेटिव्स के साथ ही लड़ जाते हैं, ये भी एक रीजन है दुखी रहने का। Not happy with your present position, हर कोई जो जहाँ है वो अपनी स्थिति से संतुष्ट नहीं है। सो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। So long list of desires, desires का तो कोई अंत ही नहीं है। तो ये सारे हमारे प्रॉब्लम्स हैं जिसके कारण हम खुश नहीं रह पाते हैं। तो अगर हम इनसे दूर रहें या इनसे मतलब कैसे हम अपने आप को खुश रख सकते हैं, तो मैं इसके बारे में भी डिस्कस करना चाहता हूं। ताकि देखो, मैंने जस्ट एक लिस्ट बनाया है कि जब आप स्टूडेंट रहते हो 15 से 30 साल के बीच में, तो आपकी प्रॉब्लम्स क्या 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 रहती है और आपको सॉल्यूशंस क्या क्या हो सकता है। जैसे प्रॉब्लम रहती है study, success in exam, getting best job, marriage, marriage भी एक प्रॉब्लम ही है। वो मैरिज न होना प्रॉब्लम है या होने के बाद प्रॉब्लम है, वो एक अलग डिबेट का विषय है। So be always unsatisfied, I should say. हर एक स्टूडेंट को मैं बोलूँगा भाई हाईली अनसेटिस्फाइड रहो आप, कि आप जहाँ पे भी हो वो आपके लिए अभी आप मैक्सिमम पे नहीं पहुँचे हो, हाँ जितना आगे जा सकते हो उसके लिए जितनी मेहनत कर सकते हो करो। So you should be highly unsatisfied, try to get the best. Satisfaction will stop your growth. Satisfied नहीं होना है, सेटिस्फाई हो गए तो आपका विकास ही रुक जाएगा। So don't take a stress. हाँ, लेकिन इसके लिए स्ट्रेस नहीं लेना है, रिलैक्स्ड होके पढ़ना है। जो भी पढ़ाई करनी है आपको रिलैक्स्ड होके पढ़ाई करनी है, रिलैक्स्ड होके शांति से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, कोई चिंता की बात नहीं है। आज जितना पढ़ा है, हाँ एक टाइम दीजिए, आप अपना टाइम को वेस्ट मत करिए। जो भी टाइम है उसका एक रूटीन बनाइए। तो ये सारी चीज़ें कैसे आप रूटीन बनाओगे ये सब मैं डिस्कस करूंगा, डिटेल में डिस्कस करूंगा। आज का वीडियो तो जस्ट एक इंट्रोडक्शन वीडियो है जिसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं क्या-क्या चीज़ें उनको डिटेल्ड वे में लेके चलूँगा। Okay, so get satisfied only when you achieve the highest goal. जो आपके जीवन का हाईएस्ट गोल है, किसी ने ये सोचा हुआ कि मैं आईएएस करूंगा तभी मैं रुकूंगा, तो करके दिखाओ।
रुकना नहीं है जब तक आप कंप्लीट नहीं कर लेते। और होगा, आज न कल तो होना ही होना है, नहीं होने का तो सवाल ही नहीं है। इसी तरह से जब आपकी लाइफ थर्टी टू फिफ्टी में आ जाती है तो आपके फिर ये जो है डिजायर्स, प्रॉब्लम्स चेंज हो जाते हैं। क्या क्या अब सर्विस में क्या प्रॉब्लम है, बॉस आपको पीछे पड़ा हुआ है, बॉस रोज़ आपको परेशान कर रहा है, तो ये सब प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। प्रमोशन नहीं हो रहा है, पैसे की कमी हो रही है, मनी, चिल्ड्रन का एजुकेशन, बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा, अब उसके पीछे पड़े हैं, चिल्ड्रन पेरेंट्स मीटिंग में जाके रोज़ डांट खा के आ रहे हैं, तो <laughs> ये अलग तरह की प्रॉब्लम। लाइफ पार्टनर, वाइफ या हस्बैंड, दोनों एक दूसरे से दुखी हैं, तो <laughs> ये इन तरह की प्रॉब्लम। घर की समस्या, किसी के पास घर नहीं है, उसको घर खरीदना है या घर बनाना है, तो इन सब तरह की प्रॉब्लम आपको थर्टी टू फिफ्टी के बीच में ए, झेलनी पड़ती है obviously. So think always to get better opportunity. Satisfied होने की ज़रूरत नहीं है। सेटिस्फाई हो गए तो फिर आप ऊपर कैसे जाओगे। हाँ, लेकिन promotions are generally time bound, उसके लिए ज़्यादा चिंता भी नहीं करनी, आप अपना प्रयास करते रहिए, सीधी सी बात है। Try and keep trying to get the best, but don't take a stress for the same. Stress नहीं लेना है, जो जैसे मिलेगा आज न कल मिलेगा, आप अपना प्रयास करते रहो, किसी चीज़ के लिए स्ट्रेस मत लो, तो आप खुश रहोगे। Spend a happy life and keep trying, that's all. Thirty to fifty, fifty to sixty में अगर हम जाते हैं, ये हमारा रिटायरमेंट नज़दीक आ रहा है, उस समय का पीरियड है जैसे। तो इस समय अब आपकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, देखो अब आपकी प्रॉब्लम्स है गुड हेल्थ। आपको अपना हेल्थ इम्प्रूव करके रखना है ताकि आप खुश रह सको। अगर शरीर में कोई प्रॉब्लम हो जाएगी तो आप बिल्कुल खुश नहीं रहोगे, भले आपके पास कितना भी पैसा हो, कितना भी कुछ भी हो, जो भी आपने अर्न किया जीवन में सब बेकार है अगर आपका हेल्थ अच्छा नहीं है तो। सुख शांति नहीं है तो भी आपको प्रॉब्लम है। हाँ, घर भी होना चाहिए, इस स्टेज पे आके आपके पास एक रहने का छत हो तो that will give you a peace of mind. These are the problems. Prime importance is good health. Feel satisfied with whatever you have achieved and earned. अब दुखी होने का टाइम नहीं है कि भाई नहीं मिला, ठीक है, प्रमोशन जो होगा वो होना होगा हो जाएगा, उसके लिए बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब थोड़ा सेटिस्फाइड होने का टाइम आ गया है, हम सेटिस्फाइड रहना चाहते हैं। अब always keep trying to increase your wealth whatever possible. कोशिश ज़रूर करनी है, कोशिश करनी है कि हम जितना ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा कमा सकें तो अच्छा ही रहेगा, क्या प्रॉब्लम है इसमें। Keep yourself calm, cool and relaxed to enjoy the life at its best. जितना आप लाइफ को एंजॉय कर सकते हो वो करो, टेंशन नहीं लेना है।
पचास से साठ, लाइफ आफ्टर रिटायरमेंट, अब तो फिर इंजॉय का ही टाइम है, लेकिन इंजॉय कर नहीं पाते। क्यों नहीं कर पाते रिटायरमेंट के बाद? और कई तरह की समस्याएं, गुड हेल्थ, हेल्थ ही अच्छा नहीं रहता, कई सारे लोग बीमार हो जाते हैं, पीस नहीं रहता रिटायर्ड लाइफ में, और भी कई तरह की समस्याएं, आप अकेले पड़ जाते हो, आपके बच्चे आपसे दूर चले जाते हैं, बच्चे ने पढ़ाई कर ली, अब वो पता चला विदेश चला गया, या आप दिल्ली में रह रहे हो, आपका बच्चा बेंगलोर में रह रहा है। तो ये भी समस्या नहीं है। हाँ, इससे आपको अपने आप को इसके लिए तैयार करना है कि आप कैसे अकेले कैसे रह सकते हैं। अगर आपके साथ ऐसा है, आपके लाइफ में हो सकता है कि अब कोई भी आपके साथ नहीं रह रहा हो, तो अब आपको अकेले कैसे रहना है। आप पति पत्नी अब साथ रह गए, तो कैसे आपको अपना लाइफ बिताना है। हाँ, जो लोग बच्चों के साथ हैं वो बच्चों के साथ कैसे उनको सामंजस्य बना के चलना है रिटायरमेंट के बाद। नाउ उनके साथ आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो हर स्टेज पे आपकी रिक्वायरमेंट अलग होती है, आपके खुश रहने की, आपके लाइफ जीने की तरीके अलग होते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि इन सब बातों को हम डिटेल डिस्कस करें। इसके लिए भी यूट्यूब के कई सारे वीडियो मैं बनाऊंगा। रेगुलर योगा एंड ध्यान, good health, maintain a good health, make friends in society. आप जहाँ भी रह रहे हैं लोगों के साथ मिलिए जुलिए, वो आपको कल ज़्यादा अच्छा काम देंगे। Wife husband is your best friend, wife और हस्बैंड एट this stage. अब आप लड़ना भी उन्हीं से है, प्यार भी उन्हीं से करना है, मिलजुल के भी रहना है, क्योंकि अब वही एक आपका सहारा है। या तो आपकी हस्बैंड, आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ, यही आपका सहारा है, ये बेस्ट फ्रेंड है, क्योंकि ज़्यादातर टाइम तो उन्हीं के साथ रहना है। Let children decide about their future. आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, बच्चे इतने समझदार हो गए हैं कि वो अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। मेंटेन योर फाइनेंशियल पोजीशन, हाँ, अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को जितना आप स्ट्रांग बना के रख सकते हो तो अच्छा है, ताकि फ्यूचर में, चूँकि अब आपका अर्निंग के जो स्रोत हैं वो हो सकता है कि बंद हो गए हों या कम हो गए हों, तो उसको कैसे हमें बना के रखना है ताकि आपको एक रेगुलर इनकम आती रहे और आपका जीवन सुख शांति से चलता रहे। Feel satisfied with whatever you have got. So now this is the time कि अब आपको पूरी तरह से संतुष्ट होना चाहिए, तभी आप एक सुखी जीवन जी सकते हो। तो मैंने ये डिसाइड किया है, इन सारी बातों को जो भी मैंने अभी बोला, इनके ऊपर मैं डिटेल्ड डिस्कशन करूंगा, डिटेल्ड वीडियोज बनाऊंगा, जिससे स्टूडेंट्स को भी फ़ायदा हो और डिफरेंट स्टेज के लोगों को भी योगा के ऊपर भी मैं कुछ वीडियो बनाना चाहता हूँ। तो इस तरह से मैं, मेरा चैनल तो एक ही रहेगा, एक ही चैनल मैं रखूँगा एम के सिंह के नाम से।
M K S C design India मैंने अपने चैनल का नाम रखा हुआ है, जिसमें मतलब कंपनी का भी नाम है और मेरा भी नाम है। इसमें मैं चार टॉपिक के ऊपर जनरली डिस्कशन करूंगा। एक पहला टॉपिक तो होगा आई ई एस एंड गेट के लिए स्टूडेंट्स के साथ नॉर्मल तरह की बातें या कुछ इम्पोर्टेंट टिप्स, कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे हमें अपने आप को संभालना है, फेलुअर्स को कैसे डील करना है, स्टडी के तरीके क्या हैं, कैसे हम सेल्फ स्टडी को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, अपनी मेमोरी को कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, जो चीज़ें हम पढ़ते हैं उसको भूल ना जाएं उसके लिए हमें क्या करना है। इन सारी बातों पे डिटेल मैं एक एक करके वीडियो बनाऊंगा जो आपके लिए यूजफुल होगा। Okay, second I will concentrate on M K S C design India private limited, जिसमें मैं स्ट्रक्चरल डिज़ाइन का काम कर रहा हूँ। तो कई सारे सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, उन, उनका एक क्वेरी रहता है मेरे साथ कि सर मैं डिज़ाइन सीखना चाहता हूँ थोड़ा सा, और डिज़ाइन में मुझे कैसे करना पड़ेगा, स्टैड में कैसे काम करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं कई सारे वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको स्टैड पे कैसे काम करना है या एक बिल्डिंग डिज़ाइन में के लिए आपको क्या-क्या इनपुट लेना है, कैसे लेना है वो, वो इनपुट्स, क्या लोड कंसीडर करना है, तो इसके ऊपर मैं कुछ वीडियो बनाऊंगा जो mainly structural design related videos होगा और उसकी एक पूरी सीरीज बनाऊंगा जिसमें मैं आपको इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स के बारे में बताऊंगा, कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। तो कई सारा जो डिज़ाइन रिलेटेड जो डिस्कशन है वो मैं इस टॉपिक के अंतर्गत करूंगा। तीसरा, योगा के बारे में डिस्कस करूंगा, जो इवन मैं भी अपने आप को समझता हूं कि मुझे योगा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अपने आप को फिट रखने के लिए, अपने आप को कूल रखने के लिए और अपने आप को शांत सुखी रखने के लिए। तो ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है। योगा में आप जिस स्टेज पे भी हैं, देखिए हम सभी एक रास्ते में हैं, हम सभी जो हैं अब जो भी है भगवान क्या है, साइंटिस्ट भी यही समझने की कोशिश कर रहे हैं कि भगवान क्या है, कैसे ये एनर्जी का सारा स्रोत, कहाँ से ये इतना बड़ा ब्रह्मांड क्रिएट हो गया। ये सब मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, आज अभी मैं बहुत ज़्यादा इसके ऊपर बोलना नहीं चाहता। तो योगा के ऊपर बात करेंगे जिसमें मेनली मैं राज योगा, पतंजलि राज योगा जो है, और जो योगा मैं जनरली करता हूँ, मैंने दीक्षा लिया हुआ है योगा में, क्रिया योगा में मैं दीक्षित हूँ। तो विवेकानंद जी की बहुत सारी किताबें मैंने पढ़ी हैं। तो फिर भी किताबें पढ़ने से भी कम से कम आप उस नॉलेज को क्यों हमें हासिल करना है, इसकी एक इच्छा क्रिएट होती है और वो इच्छा हमें उस रास्ते पे ले जाती है। तो मैं चाहता हूँ कि जो लोग इसके बारे में बिल्कुल नहीं जानते कि योगा क्या होता है, किस लिए होता है, क्यों हमें इस योगा के पाथ को फॉलो करना चाहिए, मैं उसके ऊपर कुछ वीडियो बनाना चाहता हूँ। मैं कोई साधु नहीं हूँ, मैं कोई महात्मा नहीं हूँ और न मैं कोई सिद्ध पुरुष हूँ। मैं एक सिंपल आदमी हूँ, आपके जैसा ही हूँ।
कुछ नहीं जानता हूँ, बहुत सिंपल। हाँ, जो कुछ किताबें मैंने पढ़ी उनसे जो ज्ञान मुझे प्राप्त हुआ है, किताबों से जो चीज़ें मैंने सीखी हैं कि योगा क्या है, हमें क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ताकि चलो कम से कम हम अपने शरीर को भी स्वस्थ रख सकें। अगर हमारा एक पर्पस भी पूरा हो जाएगा, आध्यात्मिक रास्ते पे हम कहाँ तक आगे बढ़ सकेंगे वो एक अलग बात है, लेकिन कम से कम एक शरीर को भी अगर हम स्वस्थ रख सकें इस योगा के माध्यम से, तो वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा। ठीक है, कम से कम सुखी तो रह पाएंगे। तो इसीलिए इस योगा के ऊपर भी मैं कई सारे वीडियो बनाऊंगा जो कि उसके ऊपर कई सारी बातें डिस्कस करेंगे, और ये उन स्टूडेंट्स को भी फ़ायदा पहुंचाएगा जो जिन्होंने योगा टॉपिक को अपना हॉबी बना रखा है। So he can get a lot of information about yoga, so that he can discuss about yoga in UPSC interview, either in IES और IAS. MKSC News India, ये एक जस्ट एक इसी चैनल में मैं कुछ बातें जो आम तौर पे जैसे पॉलिटिकल सिनेरियो इंडिया में क्या चल रहा है या कोई इम्पोर्टेंट इवेंट क्या चल रहा है, इसके ऊपर जो मेरे मन में जो बातें हैं उसके ऊपर भी मैं कुछ समाज के सामने अपने आप को रखना चाहता हूँ, अपनी बात रखना चाहता हूँ। तो उसके लिए भी कुछ वीडियो मैं ये MKSC News India के में बनाऊंगा। न्यूज़ इंडिया क्या, मैं कोई न्यूज़ चैनल नहीं हूँ, न्यूज़ चैनल नहीं शुरू कर रहा। हाँ, जस्ट अपने विचार कुछ मुद्दों के ऊपर मैं रखना चाहता हूँ। तो ये यही मेरा पर्पस है। इससे इसमें मैं ये चार चीज़ें डिस्कस करूँगा। तो डिटेल मैंने वैसे आपको बता दिया कि MKSC, IES और गेट में इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस करेंगे, strategy for IES and GATE, how to plan for study, how I prepared for IES, how to memorize formula, how to do revisions, my experience in cracking IES, tips for understanding concept of civil engineering, ये डिस्कस करूँगा। MKSC Design India में स्ट्रक्चरल डिजाइन क्या होता है, बिल्डिंग कैसे सेफ होता है, अर्थक्वेक पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे सेफ होता है, अर्थक्वेक क्या है, तो यहाँ पे मैं कुछ ये चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। टाइप ऑफ लोड्स क्या होता है, फेलुअर्स क्या होता है, design procedure as per STAAD क्या होता है, डिफरेंट डिज़ाइन डाटा कैसे हम बनाते हैं, डिफरेंट कोड्स को के प्रोविजंस हम कैसे डिज़ाइन में इंक्लूड करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं बातें करूँगा। ओके, योगा का मैंने आपको बता ही दिया, simple living with high thinking क्या, just a simple living simple thinking ये बोलो। What is prime goal of life, how yoga can help in our day to day life, healthy life with yoga, why to do yoga, how to do yoga, improve your life with yoga, ये सारी बातें हमने कर ली। And ultimately just some news analysis, analysis of some current affairs, important news analysis, important event analysis, engineering, environment, political issues related, For development of India you can say, student related issues, poverty and population related issues, issues affecting masses, जिससे हमें ओवरऑल जिन सब्जेक्ट से थोड़ा हमें फ़ायदा मिल सके, इससे कुछ हमारा ज्ञानवर्धन भी हो सके और उनके ऊपर ऑब्वियसली मेरे जो विचार होंगे वो मैं व्यक्त करूँगा। इन सब चीज़ों के, के लिए ये जो चार तरह की चीज़ें मैंने यहाँ पे रखी हैं, इन सब के लिए आपको मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा। तो मैं जस्ट आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इन सारी चीज़ों के बारे में आप, आपको वीडियो जब भी मेरा आएगा तो आपको उसकी सूचना मिल जाए, तो ताकि आप उसमें जो भी आपके लिए उपयोगी चीज़ें हों वो आप उससे ले सकते हो। और स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही यूजफुल होने वाला है। तो मैं सारे स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जुड़ जाइए हमारे साथ और जो भी आपके लिए यूजफुल हो सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा यूजफुल चीज़ें ही मैं डिस्कस करूंगा, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकें। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you very much. नमस्कार।